तो भाई सूत्रों के मुताबिक गांगुली भैया ने ये बोला है कि भैया बुमराह भैया शायद खेल भी सकते हैं, अभी रूल्ड आउट नहीं हुए अच्छे से। वो तो भैया न्यूज़ चैनल्स वाले बोर हो रहे थे तो भैया यही न्यूज़ चला दी कि बुमराह रूल्ड आउट हो गया। जब सब दीवार में सर मारने लगे तो भैया सौरव गांगुली भैया ने कहा कि अभी रूल्ड आउट नहीं हुए हैं। मैं बता रहा हूँ भैया ये लास्ट तक बोलेंगे कि अभी रूल्ड आउट नहीं हुए और चुपके से मोहम्मद सिराज भैया को खिला लेंगे। मेरे हिसाब से भैया रमेश पवार ने इतनी तगड़ी बॉलिंग करी तो रमेश पवार को ही ले लेना चाहिए भैया इस बार की टीम में। मतलब जो लेजेंड्स के मैच चल रहे थे उसमें बहुत तगड़ी बॉलिंग करी यार पवार भैया ने। अरे मज़े मत लिया करो तुम। बुमराह भैया को भैया क्रिकेट खेलने के लिए बुलाया था और हमारे दिल के साथ ही खेल गए। देखो भैया बुमराह भैया चलो रूल्ड आउट हो भी जाए तो भैया बुमराह भैया की जगह सिराज भैया को ले लेना कि दीपक भैया को। ये क्या मज़ाक है भाई। तो भाई पिछले एक या दो सालों में ऑलमोस्ट इंडिया ने 49 टी ट्वेंटीज खेले, उसमें से बुमराह भैया ने सिर्फ़ दस ही टी ट्वेंटीज खेले, बाकी 39 तो खेले ही नहीं है। वह अपने Jadeja भैया हॉस्पिटल के बेड से अलग ही मज़े कर रहे हैं। Watching my dear friend on screen हाँ हाँ and your dear friend looking forward to seeing you on the field soon ये भी छोड़ो भाई, लगता है हारिस राव भैया ने पिछली वीडियो देख ली तो मतलब अलग ही। बोल रहे हैं कि M C G is my home ground अब जिनको नहीं पता भाई, उनको बता देना चाहता हूँ कि हारिस राव भैया सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया गए थे मतलब बीबीएल वाले उठा के ले गए थे, ऐसे ही बैठे हुए थे घर पे तो उठा के ले गए थे कि हमारे नेट में बॉलिंग कर दो। उनकी बॉलिंग मशीन ख़राब हो गई थी तो उठा के ले गए। बंदे ने ठीक ठाक बॉलिंग कर दी और बीबीएल टीम में भी नाम आ गया, बीबीएल खेलने लग गए, बाद में पाकिस्तान के लिए भी खेलने लग गए तो ऐसा होता रहा। तो भैया राशिद खान को भी जब वो सनराइजर्स हैदराबाद की टीम में आया था आईपीएल में, तब उसको पहचान मिलती, पर उसने तो अब तक बोला नहीं कि Hyderabad is my home ground. एक तो भैया पाकिस्तान इतना भोला है कि यार मतलब क्या ही कहा जाए, मतलब भैया जी कुछ भी कह देते हैं, मतलब पाकिस्तान वाले तो कुछ भी, इतना भोलापन भी सही नहीं है, दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है। देखो भैया मैं इस पर कोई सवाल नहीं उठाऊँगा कि इनका एमसीजी होम ग्राउंड है या नहीं, मतलब हो भी सकता है बीबीएल खेले हैं तो शायद पिच को अच्छे से समझते हो, पर मेरे को भैया मतलब ये पता करना है कि इन्होंने इतने इंग्लिश के साथ बोले कैसे। जब इनका भाई बीबीएल के मैच के बाद इंटरव्यू हो रहा था तब इनको संदीप लामिछाने को लेके जाना पड़ा अपने साथ ट्रांसलेट करने के लिए। हालांकि भैया इंग्लिश तो सिर्फ एक लैंग्वेज है, रोनाल्डो भाई, सरफू और मेसी भैया मतलब टॉप थ्री स्पोर्ट्समैन जो वर्ल्ड के हैं उनको ही अब तक इंग्लिश इतने अच्छे से नहीं आती, तो हारिस राव भैया को भी नहीं आई तो कोई बड़ी बात है नहीं। एमसीजी को अपना होम ग्राउंड बताते हैं और होम ग्राउंड पे ऐसी परफॉर्मेंस करते हैं, चार ओवर में चालीस रन, सिर्फ दस की इकोनॉमी से रन दिए हैं। बंदे की इकोनॉमी पाकिस्तान की इकोनॉमी से भी ज़्यादा है। अब ये मत बोलना कि ये जोक पिछले वीडियो में भी मारा था, गलती हो गई। जल्दी जल्दी वीडियो बनाता हूँ तो भैया कुछ सोचने दिया करो यार, अभी सोचा नहीं तो इसलिए बोल दिया।
मुबारक हो हैरिस, बहुत शानदार प्रदर्शन आपका। पहले तो इस शानदार प्रदर्शन के लिए आपके लिए एक छोटी सी ट्रॉफी आपके साथ रखी है, पहले आप वो कबूल करें। इतनी अच्छी गेंदबाजी करी आपने, चार सफलताएं आपके नाम और खास तौर पे मैच विनिंग प्रदर्शन किया आपने, कैसे समाप्त करेंगे इसको? अगर आपकी गेंदबाजी की तरफ देखेंगे तो बहुत ज्यादा और अच्छे ऑप्शंस हैं, विकल्प हैं, आप कैसे एक अलग लेवल का कंपटीशन आपस में चला के रखते हैं?
सॉरी।
आपके बहुत सारे गेंदबाज हैं आपकी टीम के अंदर। जब आप सब इकट्ठे गेंदबाजी करते हैं और एक ऐसा अहम मुकाबला मैच खेलने को मिलता है तो आपस में भी क्या कभी कंपटीशन रहता है गेंदबाजों का? It's a lot of support from uh, the pitch, the conditions, and he uses these conditions very well. सबसे शानदार।
इंग्लिश जाए भाड़ में और भैया मतलब हिंदी बोलने वाली दीदी मिली थी मुश्किल से भैया उनके जवाबों का भी सवाल नहीं दे, वो सवालों का भी जवाब नहीं दे पाए। क्या क्या बोल रहा हूँ मैं? मतलब भैया हारिस रऊफ का रिएक्शन तुमको इतने नशे में डुबो देता है ना, और साथ में उनके इंटरव्यूज़ जो हैं। उसके नशे के बाद तो भैया मैं कुछ भी बोल रहा हूँ मतलब जवाबों के सवाल, यार भाई क्या बोल रहा हूँ? अलग ही लेवल है भैया अपने पाकिस्तान वालों का। एक तो भैया मतलब इतना भी भोला नहीं बनना चाहिए यार, दुनिया खा जाती है। वीडियो बुमराह के ऊपर हो, किसी और प्लेयर के ऊपर हो, किसी भी टीम के ऊपर हो, भैया पाकिस्तान तो बीच में आ ही जाती है। मतलब यार इतना प्यार है अपना पाकिस्तान से। मतलब भैया पाकिस्तान की टीम ही कंटेंट है यार। तो भाई फिल शॉट ने मार मार के पाकिस्तान के धागे खोल दिए। अब लास्ट मैच ही बचा तो देखते हैं भैया कौन जीतता है, और साथ में इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का भी दूसरा मैच है तो देखते हैं भाई। वहाँ भैया अपने इंडिया के महाराजाओं ने भी फाइनल जीत लिया, और अगर गॉड भैया अगर सेमीफाइनल या फाइनल खेलते हैं तो भैया चौक करना तो नॉर्मल है, टीम का नहीं उनका, और हालांकि टीम का जीतना भी नॉर्मल है। Naman Ojha भाई क्रूशियल मैचेस में अलग ही नॉक खेलता है यार। मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि लेजेंड्स लीग में जाते बंदा अलग ही लेवल पे आ गया है, नाम के आगे लेजेंड लग रहा है तो मतलब भैया सही में लेजेंड के जैसे खेलने लग गए। आज की वीडियो के लिए भाई इतना ही, अगली वीडियो कल आ जाएगी, तब तक के लिए tata bye bye good bye, like share subscribe कर देना।